दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr Amit Maheshwari. मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं वो विषय हर उस व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जो एक ऐसे नए बिजनेस की तलाश में है जिसमें प्रॉफिट मार्जिन बहुत अच्छा हो, कंपटीशन लेवल बहुत कम हो और आने वाले समय में व्यापार में आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हो। तो आज मैं बात करने वाला हूं चार ऐसे व्यापार जो देंगे पैसा अपार। जी हां, बिल्कुल ठीक सुना आपने,
Metas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
चार ऐसे व्यापार जो देंगे पैसा अपार। और इसमें से चौथा जो बिजनेस है ना, वो तो इस तरह का बिजनेस है कि उस बिजनेस को जीरो इन्वेस्टमेंट से भी शुरू किया जा सकता है और आप चाहें तो लाखों करोड़ों रुपए निवेश करके भी सेम बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं वो कौन-कौन सी ऐसी industry हैं जो हाईली प्रॉफिटेबल तो हैं, साथ में जिनमें भविष्य में आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं। ध्यान रखिएगा, किसी भी industry को सिलेक्ट करने से पहले ना हमें यह पता होना चाहिए कि उस industry के प्रोडक्ट या सर्विस क्या हैं। एक बार हम ये डिसाइड कर लें कि मुझे किस industry में जाना है, किस तरह के प्रोडक्ट्स में डील करना है, किस तरह की सर्विसेज में डील करना है, उसके बाद हमें देखना है कि उनमें से कौन सा मोड ऑफ बिजनेस हम करना चाहते हैं। दोस्तों, प्रोडक्ट या सर्विस कोई भी हो, मोड ऑफ बिजनेस बहुत सारे हो सकते हैं। जैसे उस बिजनेस में हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, होलसेल करते हैं, रिटेलर के रूप में काम करते हैं, इंपोर्ट करते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं। साथ ही साथ हम कमीशन एजेंट के रूप में भी उस industry में काम कर सकते हैं। दूसरी कंपनीज के एसोसिएट पार्टनर बन के भी industry में पैसा कमाया जा सकता है, या सेम industry में हम किसी भी कंपनी की फ्रेंचाइजी, डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेकर भी बहुत अच्छा प्रॉफिट मार्जिन कमा सकते हैं। तो पहला क्या हुआ, आपको यह सिलेक्ट करना है कि किस प्रोडक्ट या सर्विस में हमें डील करना है और किस मोड ऑफ बिजनेस में हमें जाना है। तो सबसे पहली जो industry है वो है EV industry, electric vehicle की industry. आप देखिए कि जैसे जैसे पेट्रोल, डीजल इस तरह के ईंधन के जो संसाधन हैं वो कम होते जा रहे हैं, हमारे देश में समस्या बहुत अधिक गंभीर होती जा रही है और हमारे देश की सरकार पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए भी इलेक्ट्रिक व्हीकल को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है। ऐसे में आने वाले समय में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल आपको रोड पर दिखाई देंगे। इसका मतलब काफ़ी सारे manufacturer, wholesaler, retailer, dealer, distributor इस industry में आने वाले हैं। अब आप इस बिजनेस को किसी भी मोड में करें, लेकिन प्रोडक्ट और सर्विसेज क्या हो सकते हैं उसके बारे में बात कर सकते हैं। जैसे जब EV का चलन बहुत ज़्यादा होगा तो जो बैटरी industry है वो तेज़ी से ग्रो करेगी, जिसमें बैटरी मैन्युफैक्चरिंग हो गई, बैटरी की ट्रेडिंग हो गई, बैटरी के डीलर हो गए, डिस्ट्रीब्यूटर हो गए, बैटरी के कमीशन एजेंट हो गए, बैटरी से संबंधित industry बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी। साथ साथ EV वायरिंग, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल बैटरी कंजम्पशन के साथ साथ जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी करती है वो वायरिंग के थ्रू करती है, तो वायर industry भी तेजी से आगे बढ़ेगी। जितने भी लोग वायर industry से संबंधित हैं उनका बिजनेस भी तेजी से आगे बढ़ेगा। साथ ही साथ रॉ मटेरियल, अब ये रॉ मटेरियल क्या है? बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में, वायर मैन्युफैक्चरिंग में बहुत सारा रॉ मटेरियल इस्तेमाल होता है। पीवीसी है, कॉपर है, लेड है, इसके अलावा लिथियम है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस industry में यूज़ होती हैं। तो रॉ मटेरियल के ट्रेडर, रॉ मटेरियल के मैन्युफैक्चरर, रॉ मटेरियल के सप्लायर, इंपोर्टर, एक्सपोर्टर सभी तेज़ी से ग्रो करेंगे। साथ साथ पॉलीकार्बन से संबंधित जितने भी गैजेट्स बनते हैं, इक्विपमेंट्स बनते हैं, स्पेयर पार्ट्स बनते हैं, बॉडी पार्ट्स बनते हैं, जैसे पॉलीकार्बन हो, पीवीसी हो, एचडी हो, एलडी हो, रेजिन हो, इससे बनने वाले प्रोडक्ट भी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। मतलब प्लास्टिक industry भी और ज़्यादा तेज़ी से डेवलप होती चली जाएगी। इसके अलावा रिपेयरिंग, जैसे जैसे electric vehicle market में आते जाएंगे उनमें आने वाले डैमेजेस की वजह से उसकी रिपेयरिंग की industry भी तेज़ी से बढ़ेगी। जैसे मैकेनिक हैं, सर्विस सेंटर्स हैं, ऑथराइज सर्विस सेंटर हैं, अनऑथराइज सर्विस सेंटर हैं, वो लोग जो ई कॉमर्स के ज़रिए या ऐप के ज़रिए सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं उनकी industry भी तेज़ी से आगे बढ़ेगी। अब जब electric vehicle market में होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा चार्जिंग पॉइंट की ज़रूरत भी पड़ेगी। तो जिनके पास अच्छा लैंड है या लैंड किराए पर ले सकते हैं, वहाँ पर charging stations बनाकर भी बिजनेस कर सकते हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रिक पावर का जनरेशन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि बहुत सारे लोग जो इलेक्ट्रिसिटी से डीसी कन्वर्ट करके एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, उस तरह के बिजनेसेस की डिमांड भी तेज़ी से बढ़ेगी। साथ साथ सर्विस एंड मेंटेनेंस, जब प्रोडक्ट market में होगा तो उसको रेगुलर सर्विस चाहिए होगी, उसकी मेंटेनेंस होगी, जिससे इस industry से रिलेटेड लोग तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। तो मैंने कहा था कि EV industry जब आगे बढ़ेगी ना, तो केवल EV electric vehicle की एक industry नहीं है, उस industry से संबंधित जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं वो भी तेज़ी से ग्रो होगी। तो आप इस industry में भी अपना करियर बना सकते हैं, इसका बिजनेस शुरू कर सकते हैं। दूसरा IT, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में जो लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सहारे से अपने बिजनेस को डेवलप नहीं करेंगे उनका बिजनेस या तो बंद होने की कगार पर आ जाएगा या बंद हो जाएगा। इसीलिए ज़रूरत है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के युग में IT का भरपूर इस्तेमाल करने की। जब IT का इस्तेमाल बिजनेस में, सर्विसेज में, प्रोडक्ट्स में सर और इस industry में होगा तो क्या होगा, इसकी डिमांड बढ़ेगी। जैसे वेब वेबसाइट्स हो गई, एप्लीकेशंस हो गई, digital marketing के थ्रू उनकी प्रमोशन हो गई, ई कॉमर्स industry तेज़ी से आगे बढ़ रही है। ई कॉमर्स के साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, आज काम करने के तरीके ना बहुत बदल गए हैं। लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट के थ्रू सारे ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर्स को डेवलप कर रहे हैं, जिसकी वजह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट की डिमांड भी तेज़ी से बढ़ती जा रही है। ऑटोमेशंस, आज आप देखिए ज़्यादातर चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को ऑटोमेशन पर लाया जा रहा है या किसी ना किसी तरीके से सॉफ्टवेयर या IT के जरिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जरिए उसको आगे बढ़ाया जा रहा है। इंस्टीट्यूशनल डिमांड भी बढ़ेगी, क्योंकि देखिए वेब डेवलप करने के लिए, ऐप डेवलप करने के लिए, digital marketing के लिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए, ई कॉमर्स के लिए सबसे ज़्यादा जरूरत पड़ती है इंस्टीट्यूशन की, जो लोगों को ट्रेंड करें कि ये सारी चीज़ें कैसे डेवलप होती है। अब इंस्टीट्यूशन में क्या आ गया, जहाँ पर सर्टिफिकेट कोर्स हो गए, डिप्लोमा कोर्सेज हो गए, डिग्री कोर्सेज हो गए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च करेगी जिसमें डिग्री सर्टिफाइड एक तरह से एजुकेशन लोगों को मिलेगी, तो ये इंस्टीट्यूशनल industry भी तेज़ी से बढ़ेगी। तो टीचर्स की डिमांड हो गई, कोचेस की डिमांड हो गई, ट्रेनर्स की डिमांड हो गई, ये बढ़ेगी। साथ साथ IT बेस्ड प्रोडक्ट्स की डिमांड भी बढ़ेगी, क्योंकि IT बेस्ड प्रोडक्ट होंगे तभी तो IT का इस्तेमाल किया जाएगा। लैपटॉप है, कंप्यूटर है, इससे रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं, उन सबकी डिमांड market में बढ़ेगी। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का भी स्कोप बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। आज मोस्ट ऑफ द टाइम ये देखा गया है कि चीज़ें जो है ना वो सॉफ्टवेयर बेस्ड हो गई हैं, मतलब एआई इंटीग्रेट करके सॉफ्टवेयर्स के जरिए काम करना आसान हो गया है। जैसे पहले टेलीकॉलिंग की जाती थी, पर अब आईवीआर कॉल सिस्टम है, क्लाउड कॉल सिस्टम है। व्हाट्सएप पहले मैनुअली किए जाते थे, आज ऑटोमेटेड चैटबोर्ड बने हुए हैं। तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का भी स्कोप बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा। सर्विस एंड मेंटेनेंस, अब जितने भी इक्विपमेंट्स एंड गैजेट्स इसमें इस्तेमाल हो रहे हैं उनकी रेगुलर सर्विस, उनकी मेंटेनेंस, उनका रिपेयरिंग, उनके स्पेयर पार्ट्स, ये industry भी तेज़ी से आगे बढ़ेगी। इसीलिए IT से संबंधित जो भी बिजनेस आप करेंगे वो बिजनेस भविष्य में आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देने की संभावना जरूर रखता है। अगला जो बिजनेस है ना वो है Solar Power. मैंने कहा था ना कि रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी जब कम होने लग जाती है ना तो ऐसे ऐसे ऑल्टरनेट ढूंढे जाते हैं जिससे हम रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकें। तो Solar Power जो कंजम्पशन है इसकी डिमांड तेजी से बढ़ रही है, जिसमें क्या आ गया, सोलर पैनल। तो सोलर पैनल में क्या हो गया, सोलर पैनल की मैन्युफैक्चरिंग, उसकी ट्रेडिंग, उससे रिलेटेड रॉ मटेरियल, उससे रिलेटेड इंपोर्ट, उससे रिलेटेड एक्सपोर्ट। मैंने कहा था कि प्रोडक्ट या सर्विस कुछ भी हो, काम करने का जो फॉर्मेट है ना वो हर फॉर्मेट जरूर लागू होगा। साथ में वायर एंड केबल्स, इसकी industry भी बढ़ेगी। साथ ही साथ बैटरीज एंड ट्रांसफार्मर्स, इसकी डिमांड भी तेजी से बढ़ती जाएगी, क्योंकि Solar Power से एनर्जी तो प्रोड्यूस होती है, लेकिन वो उस एनर्जी को स्टोर करने के लिए बैटरीज की जरूरत होती है ताकि उस एनर्जी को स्टोर किया जाए। और जब एनर्जी प्रोड्यूस होती है तो वो डीसी में होती है, उसको एसी में कन्वर्ट करना होता है, और अगर एसी में है तो उसको डीसी में कन्वर्ट करना होता है, उसके लिए ट्रांसफार्मर्स की जरूरत पड़ती है, स्टेबलाइजर्स की जरूरत पड़ती है। तो ये industry भी तेजी से आगे बढ़ेगी और इसी से रिलेटेड जितने भी gadgets, equipments, tools, spare parts, ये industry भी तेजी से आगे बढ़ेगी। साथ साथ सेल्स एंड सर्विसेज की industry भी तेजी से आगे बढ़ेगी। मतलब ज़रूरी नहीं कि आप मैन्युफैक्चरर हों, आप केवल सेल्स यूनिट लगाकर भी आसानी से कंज्यूमर तक पहुंच सकते हैं। जिसके पास डिमांड है उसके लिए मैन्युफैक्चरर हमेशा मटेरियल सप्लाई करने के लिए तैयार है। तो Solar Power की industry जो है इसको भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है ताकि नए नए लोग इस industry में आएँ, इन्वेस्ट करें और ये industry भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्रेस करे। तो आप इस industry में करियर बना सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए कि जैसे जैसे काम करने का तरीका बदल रहा है वैसे वैसे लोगों के समय की कीमत बढ़ती जा रही है। अब ऐसे में लोग समय को बचाने के लिए रेडीमेड प्रोडक्ट्स को लेना पसंद कर रहे हैं। अब रेडीमेड प्रोडक्ट्स में वो सारे प्रोडक्ट्स भी आ गए जो इंडस्ट्रियल है, कॉमर्शियल है, रेजिडेंशियल है। हर वो प्रोडक्ट जो कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो रहा है फर्नीचर के रूप में, इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में, वो भी मॉड्यूलर में कन्वर्ट होता जा रहा है। और आने वाले समय में आप देखेंगे मॉड्यूलर कंस्ट्रक्शन भी हो जाएगा। बनी बनाई बिल्डिंग्स हैं, फैक्ट्री में प्रोड्यूस होती हैं, आपके यहाँ लाके इंस्टॉल कर देते हैं। आपको तो ज़रूरत है खाली लैंड की, लैंड आपने दिया, बिल्डिंग ऑर्डर की और बिल्डिंग बन के आपके यहाँ के इंस्टॉल हो जाएगी। फॉरेन कंट्रीज में ऐसा ट्रेंड बहुत ज़्यादा है, धीरे धीरे ट्रेंड इंडिया में भी आने वाला है। तो मॉड्यूलर फर्नीचर जो industry है वो भी फास्टेस्ट ग्रोइंग industry है। मॉड्यूलर फर्नीचर में क्या हो गया, ऑफिस फर्नीचर। आप देखिए ऑफिस में जब IT industry तेजी से डेवलप होगी ना, तो लोगों का सिटिंग अरेंजमेंट, लोगों के लिए स्टोरेज कैबिनेट, सिटिंग अरेंजमेंट के अलावा वर्क स्टेशन, इनकी डिमांड भी तेजी से बढ़ेगी। तो आपका जितना भी ऑफिस फर्नीचर है वो मॉड्यूलर कंस्ट्रक्शन में बहुत तेजी से डेवलप हो रहा है। इसके अलावा डोमेस्टिक फर्नीचर, आज लोग घर पर बैठकर कारपेंटर से फर्नीचर बनाना पसंद नहीं करते, क्योंकि फर्नीचर जो कारपेंटर बना रहा है उसके बनाने की एक लिमिटेशन है, machines and tools and equipment की एक क्वालिटी लिमिटेड है। जब वही फर्नीचर ऑटोमेटेड प्लांट्स पर बनता है तो उसकी क्वालिटी बहुत डिफरेंट आती है, उसकी डिजाइनिंग बिल्कुल डिफरेंट लेवल पर होती है। इसीलिए लोग डोमेस्टिक फर्नीचर को भी मॉड्यूलर फर्नीचर के रूप में खरीदना पसंद कर रहे हैं। मॉड्यूलर किचन्स, आज कम लोग होते हैं जो घर में बैठ के कारपेंटर से किचन बनवाते हैं, क्योंकि ऑटोमेटेड मशीनरी से बना फर्नीचर और किचन ज़्यादा वैल्यूएबल होता है उनके लिए और ज़्यादा लेटेस्ट डिज़ाइन के साथ होता है, लेटेस्ट हार्डवेयर के साथ होता है। साथ ही साथ वार्डरोब्स, लोग स्टोरेज कैबिनेट्स में भी मॉड्यूलर फर्नीचर का बहुत अधिक इस्तेमाल कर रहे हैं। जब डोमेस्टिक में, ऑफिसेज में, रेजिडेंशियल में इस तरह के फर्नीचर की डिमांड होगी तो इससे संबंधित industry भी तेजी से आगे बढ़ेगी। अब क्या industry होंगी? आप इनमें से किसी भी प्रोडक्ट को बनाएं, आपको उसके लिए हार्डवेयर चाहिए, आपको उसके लिए स्पेयर पार्ट्स एंड मशीनरी चाहिए, उसके लिए रॉ मटेरियल चाहिए, उसके लिए हार्डवेयर एंड एक्सेसरीज चाहिए, उसके लिए इंस्टॉलर्स की टीम चाहिए जो फैक्ट्री में प्रोड्यूस होने के बाद कंज्यूमर के यहाँ जाकर प्रोडक्ट को डायरेक्ट इंस्टॉल कर दे, और साथ साथ जब प्रोडक्ट इंस्टॉल हो जाए और कंज्यूमर उसका इस्तेमाल करे तो उसकी रिपेयर, मेंटेनेंस और सर्विसेज से रिलेटेड industry भी चाहिए। इसका मतलब मॉड्यूलर फर्नीचर industry एक फास्टेस्ट ग्रोइंग industry है। और अगर आप इस industry में, हर industry में एक बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट लगता है करने में। अगर आप एक शोरूम बनाते हैं, फैक्ट्री बनाते हैं तो करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट आता है। हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसका ब्रांड है मेटास लाइफस्टाइल, ये एसोसिएट पार्टनर के रूप में आपको ऑफर करता है कि आप कंपनी के एसोसिएट पार्टनर बने बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, यानी जीरो इन्वेस्टमेंट के आप business शुरू कर सकते हैं। उसके लिए जरूरी क्या है, इस नंबर पर nine two one double zero three triple seven three पर आप एसोसिएट पार्टनर के लिए अपना नाम भेजें। मेरा रिक्वेस्ट है इस नंबर पर कॉल ना करें, नाम भेजें। जैसे ही आप व्हाट्सएप करेंगे आपका नाम, तो कंपनी की पूरी इंफॉर्मेशन कि काम करना कैसे है, काम होगा कैसे, इंसेंटिव आएगा कितना, इनकम होगी कितनी, क्लाइंट मिलेंगे कैसे, क्लाइंट से डील कैसे होगी, पूरी की पूरी ट्रेनिंग के माध्यम से आपको सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इंफॉर्मेशन को ध्यान से समझें और एसोसिएट पार्टनर बनकर तीस चालीस हज़ार रुपये से लेकर चार पाँच लाख रुपए तक आसानी से घर बैठे आप आसानी से कमा सकते हैं। और अगर हाँ, आपको लगता है कि इन्वेस्टमेंट करके एक डिस्प्ले शोरूम बनाकर आप काम शुरू करना चाहते हैं तो डीलरशिप या फ्रेंचाइजी के लिए आप इस नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो चार industry मैंने आपको बताई हैं, ये वो industry हैं जो आज भी बहुत अधिक पैसा बना रही हैं और भविष्य में भी अपार संभावनाएं पैसा कमाने की, क्योंकि सरकार का उद्देश्य भी है कि ऐसी चीज़ों पर जोर दिया जाए जिससे इकोनॉमी तेजी से आगे बढ़े और पर्यावरण को उसका कोई नुकसान ना हो। तो यही वो चार industry हैं जो फास्टेस्ट ग्रोइंग industry में आने वाली हैं। और जो industry नहीं होती है तो उसमें कंपटीशन भी कम होता है। जब कंपटीशन कम होता है तो प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत अधिक होता है।
इसके अलावा बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर पूछें। साथ साथ ये बताएं कि अगर आपको मौका मिले इन चार industry में काम करने का तो आप इनमें से कौन सी industry का चयन करके उसमें अपना करियर बनाना चाहेंगे। और अगर आपको कोई प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें जरूर लिखिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और अगर आपको ये चारों बिजनेस पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर देना। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।